हेलो फ्रेंड्स, तो आज का हमारा Topic है microscopy. और आज के Topic के अंदर मतलब हमारे जो सिलेबस के अकॉर्डिंग तीन Topic दे रखे हैं, phase contrast microscopy, dark field microscopy and electron microscopy. ठीक है फ्रेंड, अब हम लोगों को एज ए यूजल microscope के बारे में ऑलमोस्ट सभी लोग जानते हैं। जो नहीं जानते हैं, सिंपल हमारा microscope क्या होता है, जो उन छोटे माइक्रोब्स को हमें दिखाता है जिन्हें हम अपनी मतलब सिंपल नेक्ड आइज से नहीं देख सकते हैं, उनको हम microscope की हेल्प से देखते हैं। अब वो इतने छोटे होते हैं जिनको हम नहीं देख सकते हैं ऐसे, ठीक है। तो उसी में हमारा microscope हेल्प करता है। मोस्टली लोगों ने लैब वगैरह में अपनी देखे होगा, और ना कहीं पर जैसे बीमार वगैरह होते हैं तो पैथोलॉजी में जाते हैं जाँच कराने के लिए, टेस्ट कराने के लिए, तो पैथोलॉजी में भी इन्हीं सब का यूज़ होता है। तो microscope का बहुत ज़्यादा यूज़ है आज की लाइफ में। अब microscope में क्या होता है कि हम उन जो बैक्टीरिया माइक्रोब्स हैं उनको देखने के लिए ना लाइट का यूज़ करते हैं नीचे से। तो उन लाइट के बेस पे हमने यहाँ microscope को दो कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है। एक हमारा है लाइट और ऑप्टिकल microscope और एक हमारा Electron microscope. तो लाइट और ऑप्टिकल microscope के अंदर हम पढ़ेंगे phase contrast microscope और Dark Field microscope पे। और एक हम यूज करते हैं लाइट, मतलब जो विजिबल हमारी लाइट है फोटो, इनको हटा के हम इलेक्ट्रॉन बीम का यूज करते हैं इनको देखने के लिए, उसमें हम पढ़ेंगे Electron microscopy को। तो अगर इंपॉर्टेंट के हिसाब से देखा जाए तो हमारा इन तीनों में अगर देखा जाए तो Electron microscopy बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और इन दोनों में से कोई एक पूछ लेते हैं। अगर इन तीनों में से कोई पूछा जाता है, इन दोनों में से कोई एक, वरना इन तीनों में Electron microscopy मोस्टली पूछा जाता है। तो आज हम इसको बहुत ही ईजी तरीके से तीनों को कवर करेंगे। इंपॉर्टेंट तो वैसे सारा ही कुछ है, तीनों को हम कवर करेंगे, अच्छे से देख लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आपको मतलब अच्छा समझ आ जाएगा। तो चलिए पहला हम समझते हैं। वैसे और भी इसमें टाइप होते हैं, लेकिन हम सिलेबस के अकॉर्डिंग अपने ये तीन देखेंगे। अगर फ्रेंड्स किसी को मतलब कोई और भी हो, ब्राइट फील्ड microscopy या फ्लोरेसेंस microscopy या और भी कुछ कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला है phase contrast microscopy. तो इसका एक बात भी जान लेते हैं कि ये हमारे फ्रिट्ज जर्निक ने मतलब इसके डिस्कवर किया था और इन्हें इसके लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। अब नोबेल पुरस्कार मिला मतलब समझ सकते हैं ना, बहुत ही मतलब किफ़ायती चीज़ उन्होंने, इंपॉर्टेंट चीज़ उन्होंने खोजी थी, जिसकी मदद से मतलब एक अलग सा रेजोल्यूशन आ गया था, जिससे हम क्या कर सकते थे, बहुत ज़्यादा अच्छे से देख सकते थे बैक्टीरिया वगैरह को। अब ये काम क्या करता है कि जब हम सिंपल कंपाउंड microscope जो हमारे होते हैं उनमें हम देखते हैं तो हमारी इमेज छप के आती है, तो हमें स्टैनिंग वगैरह उनको करनी पड़ती है। स्टैनिंग होती है फ्रेंड्स, हम मतलब उसको तैयार करते हैं, कोई स्लाइड जिस पे बैक्टीरिया वगैरह होते हैं उसको इस तरह तैयार करते हैं कि वो कलरफुल हो जाते हैं, उसको हम ईजिली बैक्टीरिया वगैरह को देख सकते हैं। लेकिन अगर उसको अनस्टैंड है, सिर्फ हमने क्या किया, एक स्लाइड ली, उसके ऊपर हमने बैक्टीरिया सिंपल जो माइक्रोब्स रखे हैं तो वो उनमें कुछ नहीं है, ऊपर हमने बस उस पर एक शेप लगा दी। तो उनको देखने के लिए क्या है कि ये हमारा phase contrast microscopy बहुत हेल्पफुल है। और ये हमारी करते क्या है, उनकी जो इमेज क्रिएट करेगा जिसको हम देखेंगे वो हाई कॉन्ट्रास्ट इमेज होगी। अब हाई कॉन्ट्रास्ट इमेज से हम इस चीज़ से सिंपल समझते हैं, मतलब कोई इमेज है उसको ब्राइटर चमकदार बनाना।
जैसे आजकल हमारा लॉकडाउन पूरा चल रहा है तो नोट्स हमारे जो हैं वो पीडीएफ की फॉर्म में इधर उधर जा रहे हैं। अब नोट्स आप जब आप देखते होंगे तो पहले हम डॉक स्कैनर वगैरह या फिर कैम स्कैनर पे बनाते थे तो उसमें एक फंक्शन था ना कलरफुल, मतलब वो करता क्या था कि इस पेज को ऐसा चमकदार बना देगा कि मतलब ऐसा लगेगा जैसे प्रिंट आउट है, वाइट बहुत ज़्यादा वाइट, ब्लू बहुत ज़्यादा ब्लू ब्लू। तो उसने क्या किया कि इतना कॉन्ट्रास्ट कर दिया है पिक्चर को कि हमको बहुत अच्छे से दिख रही है, क्लियर इमेज दिख रही है। तो वही हमारा करता है ये phase contrast microscopy कि इसमें जो हमारी बैक माइक्रोब्स की जो इमेज बनती है बहुत ही ज़्यादा क्लियर बनती है। इससे हमें क्या है बहुत ईजी हो जाता है उसकी स्टडी करने में माइक्रोब्स की। अब इसका कैसे फंक्शन काम कैसे करता है इस चीज़ को देख लेते हैं। तो जैसे हमारा, हम डायरेक्टली इससे समझ लेते हैं प्रिंसिपल से सारा कुछ। तो हमारा ये है पूरा का पूरा phase contrast microscopy का डायग्राम। ये मैंने ऐसा बनाया आपको समझाने के लिए। अगर आपको मतलब ज़्यादा ये कठिन लगे नहीं बने तो आप सिंपल रेज में बना सकते हैं एग्जाम वगैरह में, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप ऐसा ही बनाएं। तो यहाँ हम सबसे पहले क्या करते हैं कि लाइट रेज प्रोवाइड करते हैं। अब इसमें एक होता है एन्युलर डायफ्राम। अब एन्युलर डायफ्राम का काम क्या होता है कि ये क्या करता है, बाकी की लाइटों को रोक लेता है। अब इन दोनों जो हमारे ये फेस कॉन्ट्रास्ट है ये हमारा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ट्रांसपेरेंट स्पेसिफिकेशन होता है और ट्रांसपेरेंट जो हमारे सेल वगैरह होते हैं उनको देखने के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है। अब ट्रांसपेरेंट से आप क्या समझते हैं, जिनके मतलब आर पार हम देख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ अगर आपको एग्जांपल के रूप में दिखाऊँ तो ट्रांसपेरेंट हमारा क्या है, कोई जैसे शीशे वगैरह होते हैं ना आईने, जैसे मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, ये मेरा एक मतलब ग्लास है, तो ये हमारा क्या है ट्रांसपेरेंट है, इससे हमारा आर पार मतलब दिख रहा है, पूरा क्लियर क्रिस्टल दिख रहा है। अब होता क्या है कि जब हम डायरेक्ट लाइट इस पर डालते हैं तो जैसे ये मैं दिखाता हूँ, ये हम डायरेक्ट लाइट डालते हैं तो इसको देखने में कितनी प्रॉब्लम हो रही है ना फ्रेंड, इस पर कुछ क्लियर नहीं दिख रहा है। अब अगर मैं इस पर साइड पे डालूँ तो आपको ये मतलब अच्छे से दिख रहा होगा, साइड से देखो है जो लाइट मेरी साइड पे लगी हो उससे देखो ये पूरा दिखाई दे रहा है। तो यही फिनोमिना हम यहाँ पे काम करते हैं कि ट्रांसपेरेंट जो हमारे सेल वगैरह होते हैं उनको हम यहाँ कैसे देखते हैं कि हम क्या करते हैं, प्रोवाइड यहाँ पे लाइट करते हैं, स्कैटर करके करते हैं। जो बीच में यहाँ पे हम क्या लगाते हैं, एक हमारा है एन्युलर डायफ्राम, वो क्या करता है, इतनी जगह ये हमारी है ना, वो डायरेक्ट लाइट को रोक देता है। ये स्पेसिफिन स्पेसिमेन हमारा वो है जिस पे हम सैंपल रखते हैं या आपको सैंपल को बोलते हैं, जिसे हम क्या करेंगे देखने वाले हैं। तो इसमें कभी कंफ्यूजन हो ना, स्पेसिमेन हमारा क्या होता है। तो यहाँ से हमारी जो लाइट जा रही है तो यहाँ पे क्या लगा होता है इतना, ये पूरा हमारा एन्युलर डायफ्राम होता है। इससे पहले ये हमारा होता है कंडेंसर। कंडेंसर क्या होता है, कंडेंसर भी समझ लेते हैं। कंडेंसर हमारा वो होता है जो इम्यून इल्यूमिनेटेड करता है लाइट को, मतलब लाइट को क्या करता है लेके आता है। इल्यूमिनेट मतलब होता है लाइट की रोशनी, इल्यूमिनेशन। ये हमारी होती है रोशनी करना। जैसे अगर मैं कहूँ मुझे यहाँ इल्यूमिनेशन करना है, मैंने क्या लाइट प्रोवाइड कर दी, क्या हुआ इल्यूमिनेशन कर दिया। तो हमें इसमें क्या करना है, इल्यूमिनेशन करना है लाइट का, तो उसी को हम बोलेंगे, तो हम लाइट सोर्स के द्वारा करते हैं। तो हमारा जो ये कंडेंसर है ये यहाँ पे कंडेंसर क्या करता है, इस लाइट को इकट्ठा करके और इस स्पेसिमेन है जो स्पेसिमेन हमारा जो सैंपल है उस पर इसको डालता है। यही हमारा सिंपल क्या है, कंडेंसर का काम है। अब कंडेंसर से पहले हम लगाते हैं एंगुलर डायफ्राम। अब एंगुलर एन्युलर डायफ्राम करता क्या है कि यहाँ पर वो इतने जो डायरेक्ट लाइट है ना उसको रोक लेता है। ये हमारी पूरी लाइट आ रही है लेकिन लाइट हमारी सिर्फ इतने हिस्से से जाती है, इतने ये रोक लेता है और डायरेक्ट लाइट इस पर जाती नहीं है, तो स्पेसिमेन पे भी डायरेक्ट लाइट नहीं पड़ती है, इससे हमको वो ईजिली दिखाई देने लगता है। ये इसका सिंपल प्रिंसिपल है। फिर यहाँ से ये दिखाई देने लगता है, फिर इसको हम ऑन स्टेट लाइट, ये हमारा होता है कि लाइट जैसे स्कैटर्ड करेगी कि सिंपल जाएगी कि डायरेक्ट जाएगी, तो डायरेक्ट तो हमारी जाएगी नहीं, डायरेक्ट हमको रोकनी है, तो हमारी ये स्कैटर होकर इस फॉर्म में यहाँ जाती है। और यहाँ पे हमने एक चीज़ और लगा रखी है जिसको हम बोलते हैं फेस प्लेट। अब फेस प्लेट करती क्या है कि ये यहाँ पे ये थिकन होती है थोड़ी, तो जो बाकी की लाइट है वो तो इसके द्वारा पार हो, मतलब क्रॉस करके पूरी पास होके यहाँ से पहुँच रही है, और एक हमारी यहाँ से डायरेक्ट जो फेस लाइट ये प्लेट है ना इसके द्वारा यहाँ पहुँच रही है, और ये डायरेक्ट और ये इसके द्वारा जो पास हो रही दोनों लाइटें यहाँ मिल जाती हैं। इस वजह से क्या होता है, जो हमारी इमेज होती है ना बहुत ज़्यादा ब्राइट क्रिएट होती है, मतलब चमकदार, जिससे हमको वो इमेज जो है ईजिली दिखाई देती है। तो यही सिंपल इसका प्रिंसिपल है और ये मैंने इसके नोट्स भी लिख रखे हैं। एडवांटेज क्या है इसका कि मतलब हाईली ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट जो भी हो वो भी को मोर विजिबल करते हैं। जैसे जो ज़्यादा हाईली ट्रांसपेरेंट है जिनके हम पार्क, जैसे ये ऐसे ही है ना ऑब्जेक्ट, जैसे हमारा सेल होता है तो सेल में क्या होता है 50 से 60% हमारा क्या होता है प्लाज्मा होता है, प्लाज्मा वाटर फॉर्म में होता है तो आर पार मतलब उसके दिखाई देता है, ट्रांसपेरेंट होता है, यही तो होता है। तो वो उसको भी ये मोर विजिबल कर देता है हमारा। और क्या होता है अनस्टैंड सैंपल के लिए भी यूज होता है, जिसको हमने स्टैंड नहीं कर रखा है। हमारी आने वाली एक सेकंड यूनिट है उसमें हम स्टैंडिंग पढ़ेंगे, जिसमें हम और अच्छे से पढ़ेंगे स्टैंड क्या होती है। तो ये हमारा सिंपल पहला हो गया। अब हम दूसरा देख लेते हैं हमारा Dark Field Microscopy क्या है। तो Dark Field Microscopy हम सिंपल समझते हैं क्या है कि जैसे हमारा कोई भी इमेज है, ये देख रहे हैं, ये हमारा क्या है स्लाइड है या स्पेसिमेन है जिसपे हमने ये हमने बैक्टीरिया सैंपल डाला। अब ये हमारे जो इसमें ये बैक्टीरिया है ना, ये हमारे कब चमकेंगे, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे इस एरिया को, ये है ना, ये हमारा पूरा जो बैकग्राउंड है इसको हम डार्क कर देते हैं। जैसे हम सबसे इजी इसका एग्जांपल समझे तो मोबाइल जो भी होते हैं अपने, उसमें एक आता है डार्क मोड, नाइट मोड, या रात में जो भी हम मोड लगाते हैं हर किसी में अलग अलग। तो डार्क मोड नाइट मोड होता है, वो क्या करते हैं पूरा जो बैकग्राउंड हमारा है ना, ये हमारा आसपास का पूरा इलाका, इसको कर देते हैं ब्लैक। जैसे ये है तो हमारा पूरा बचा हुआ एरिया हम कर देते हैं ब्लैक ब्लैक, ये हमारा पूरा बचा हुआ एरिया ब्लैक, और जहाँ जहाँ मतलब वो हमारे पार्टिकल होते हैं वो हमारे फिर हमको ईजिली दिखने लगते हैं। यही तो होता है, अगर कोई बैकग्राउंड हम काला कर देंगे और जो हमारा सफ़ेद होगा, चमकदार होंगी चीज़, वो हमारी दिखने लगती है, मोर विजिबल हो जाती है। कहते हैं ना कि रात के अंधेरे में लाइट ज़्यादा चमक मारती है।
तो रात के अंधेरे में लाइट ज़्यादा चमक क्यों मारती है? क्योंकि जो इसका इन्वायरमेंट है वो ब्लैक है अभी। तो वही सेम फिनोमिना इसमें लगता है कि इसमें क्या करते हैं, जो हमारा बैकग्राउंड है उसको ये डार्क कर देता है, जिसकी वजह से जो हमारी इमेज है, जो हमारे माइक्रोब्स हैं, उनकी जो इमेज है वो ब्राइट फॉर्म होती है, चमकदार फॉर्म होती है। ये सिंपल इसका फिनोमिना है। और प्रिंसिपल भी ये है कि the effect produce by a dark field technique that a dark background against which object are brilliantly illuminated. अब बैकग्राउंड हमने डार्क कर दिया, जिस वजह से जो हमारी इमेज है वो हमारी ब्रिलियंटली बहुत ज़्यादा अच्छे से चमकदार हो जाती है, रोशनी एब्जॉर्ब कर लेती है। और इसमें हम इस चीज़ के लिए क्या लगाते हैं, एक स्टॉप प्लेट लगाते हैं कंडेंसर के नीचे। ये हमारे, इसको हम ऑप क्या डिस्क भी बोलते हैं यहाँ पे, इसमें एंगुलर रिंग है। तो इसमें भी हुआ क्या कि यहाँ से हमने लाइट सोर्स पास किया, यहाँ हमने क्या किया, ये डिस्क लगा रखी है, तो यहाँ से हमारा इतना एरिया डायरेक्ट लाइट जा नहीं रही है, जिस वजह से यहाँ पे ये कंडेंसर ने इकट्ठा करके जो इस पर डाल रहा है तो वो बैकग्राउंड हमारा है वो हमारा पूरा का पूरा ब्लैक हो जाता है और हमारी सिर्फ लाइट यहाँ पहुँचती है और ऑब्जेक्टिव लेंस में हम आई पीस के द्वारा देख लेते हैं हमारी जो इमेज फॉर्म हुई है वो। यही सिंपल है। एडवांटेज इसका क्या है कि इसमें भी हम अनस्टैंडर्ड ड्राइव को देख सकते हैं, ट्रांसपेरेंट को देख सकते हैं, और एब्जॉर्ब लाइट होती है और नहीं हो तब भी हम इसको देख सकते हैं, क्योंकि ये हम क्या कर रहे हैं, हम इसको वही तो कर रहे हैं, डार्क बैकग्राउंड करके, और जो चमक हम आ जाती है हमारे microscope को हम ईजिली देख सकते हैं। अब हमारा तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट है, वो हम देख लेते हैं Electron Microscopy. अब इसमें होता क्या है कि इसमें हम हाई रिजोल्यूशन, जैसे हम पढ़ के देखते हैं, it is a technique use to obtain high resolution ultra structure of biological and non biological specimen. Specimen हमारे वही सैंपल हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, बहुत ही ज़्यादा हाई रिजोल्यूशन की मतलब इमेज क्रिएट करते हैं। हम कहते हैं ना अपने में कि एच डी क्वालिटी में देखेंगे हम, तो उसी आप समझ सकते हैं कि ये हम microscope के द्वारा एच डी क्वालिटी में इमेज को क्रिएट कर रहे हैं। किसके द्वारा? Electron Microscopy के द्वारा, ठीक है। अब इसमें हम करते क्या है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड यूज करते हैं हम एज आ जो हमारा वो था ना सोर्स था, सोर्स ऑफ लाइट ये है, तो इसकी जगह हम इलेक्ट्रॉन बीम का यूज कर रहे हैं और यहाँ पे हमने पूरा एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर रखा है। अब इसके द्वारा होता कैसे है, हमने पूरा का पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर रखा है। अब यहाँ पे सोर्स ऑफ लाइट में हमने electron beam of electron use कर लिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे हाई हाई रेजोल्यूशन की हमें यहाँ इमेज फॉर्म हो रही है, यही तो हो रहा है। अब इसका जो मेन प्रिंसिपल है वो ये कहता है कि जो हमारी लाइट होती है, लाइट क्या करती है, ट्रेवल करती है ना, यहाँ से कोई लाइट यहाँ ट्रेवल कर रही है तो उसकी एक वेवलेंथ क्रिएट होती है। यानी कि जैसे ये हम अगर यहाँ से कोई हम लाइट पास कर रहे हैं तो हम इसके वेवलेंथ की फॉर्म में देखें तो ये हमारी क्या है, वेवलेंथ क्रिएट करते हुए ऐसे हमारी लाइट ट्रेवल करती है। याद हो थोड़ा बहुत तो, वरना ऐसे ही ट्रेवल करती है। तो जितनी, जिसकी जितनी कम लाइट होती है ना, वो उतनी ही ब्राइटर इमेज यहाँ पे क्रिएट करती है और अच्छी रिजोल्यूशन की। तो हमारे जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होते हैं ना, तो हमारे जो इलेक्ट्रॉन है उनमें क्या है, कोई विजिबल पाथ तो है नहीं, इलेक्ट्रॉन क्या दिखाई थोड़ी देते हैं जब पास हो गए, जैसे हमारी यूवी रेज वगैरह होती है उसी तरह ये भी पास होते हैं। तो इनकी जो शॉर्ट वेवलेंथ होती है बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट होती है। अगर हम देखा जाए तो हमारी जो विजिबल लाइट थी जो हम डार्क फील्ड ब्राइट फील्ड इनमें यूज़ कर रहे थे, उनसे कम से कम वो एक लाख टाइम शॉर्टर होती है, जिस वजह से क्या होती है ये इमेज हमारी बहुत ही अच्छी क्रिएट करती है। यही इसका मेन प्रिंसिपल है, ठीक है। अब इसको हम नीचे हमने फ्लोरोसेंट स्क्रीन यूज कर रखी है फाइनल इमेज के लिए, यहाँ पे इमेज। अब हम देख लेते हैं कैसे काम करता है। उससे पहले जान लेते हैं इसके टाइप्स दो तरह के होते हैं, ये ट्रांसमिशन Electron Microscopy TEM बोलते हैं, और एक होता है स्कैनिंग Electron Microscopy. अब टीईएम करता क्या है कि जैसे हम ये हमारा क्या है वही है सैंपल है जिसको हम स्पेसिमेन बोल रहे हैं। अब हमने जब यहाँ से इलेक्ट्रॉन हमने यहाँ पे अप्लाई किया, इलेक्ट्रॉन इससे पास होंगे तभी तो हमें इमेज मिलेगी। तो अगर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ तक आके और ये हमारे पास हो गए, मतलब इसको क्रॉस कर गए, इलेक्ट्रॉन अगर स्पेसिमेन को क्रॉस कर गए तब हम इसको पढ़ते हैं टी ई m है, ट्रांसमिशन Electron Microscopy. और हमें जब ये इसको पूरे को क्रॉस कर जाएंगे, इस पूरे सैंपल को, जैसे ये हमारा है थ्री डी में, इसको पूरे को जब क्रॉस कर जाएंगे तो हमें इस पूरे की ये नॉलेज मिल जाएगी। लेकिन जो हमारा ये है दूसरा वाला स्कैनिंग Electron Microscopy, इसका काम क्या है कि ये हमारा जैसे ये है सैंपल पूरा स्कैन, तो ये यहाँ से आते हैं और यहीं से बैक हो जाते हैं वापस, या फिर इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो बैक हो जाते हैं। तो ये हमारा इसको क्रॉस नहीं करता है, हमारा इसको पास नहीं करेगा, जिस वजह से ये सिर्फ इसके सरफेस सरफेस जो इसका पूरा सरफेस है ना, इसका हमें नॉलेज देता है ये स्कैनिंग Electron Microscopy. हम वर्ड से भी समझे तो ट्रांसमिशन मतलब ट्रांसफर हो रही है एक जगह से, पूरी पास कर देंगे उसको, और स्कैनिंग में हम समझे तो सिर्फ स्कैन कर देंगे उसको ऊपर ऊपर से। तो ये हमारा सिंपल है। अब हम थ्री एम में ये डायग्राम के माध्यम से समझ लेते हैं कि क्या है कि सबसे पहले हम यहाँ से क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन गन के द्वारा हम यहाँ से क्या कर रहे हैं, बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन, मतलब इलेक्ट्रॉन पास कर रहे हैं। ये देखिए ब्लैक ब्लैक पूरी, जिसके द्वारा हमारी इमेज फॉर्म होगी। अब यहाँ पे कंडेंसर लेंस है, कंडेंसर लेंस वही हमारे होते हैं जो क्या करते हैं, लाइट को लाइट को पहुंचाते हैं किसके लिए, स्पेसिमेन के लिए, जिससे उस पर मतलब प्रॉपर मिल सके उसको लाइट और जिससे वो हमारा बन सके इमेज। तो यहाँ से हमारे इसने पास किए, यहाँ हमारा फर्स्ट अपर्चर बना। अपर्चर हम यहाँ पे देखते हैं, मतलब इमेज जो बनती जा रही है ना धीरे धीरे वो। फिर यहाँ हमारा रखा हुआ है मेन सैंपल स्पेसिमेन, यहाँ से ही हमारे ये बीम ऑफ लाइट क्रॉस करेंगी और यहाँ हमारा ऑब्जेक्टिव लेंस है, यहाँ पे हमारा सेकंड अपर्चर मिलेगा, यहाँ से क्रॉस करेंगे, और यहाँ हमारा प्रोजेक्शन लेंस रखे हैं, यहाँ से क्रॉस करेंगे, और हमारा फाइनल अपर्चर यहाँ बन के और हमारे फ्लोरोसेंट स्क्रीन है, यहाँ पे हमारी इमेज फॉर्म हो जाएगी और हम इसके द्वारा देख सकते हैं। या यहाँ पे एक अलग स्क्रीन भी अटैच कर लेते हैं जिसपे हम देख सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इजी भी है, ज़्यादा हार्ड नहीं है कि हमारी कैसे इमेज फॉर्म हो रही है इलेक्ट्रॉन गन के द्वारा। और इसकी वेवलेंथ बहुत ज़्यादा शॉर्ट होती है वेवलेंथ, इसलिए ये बहुत ही अच्छी इमेज बनाता है। एस ई एम हमारा वही है कि इसने क्या किया, केवल सरफेस सरफेस पे अपनी इमेज क्रिएट की है। तो ये हमारा सिंपल था और एग्जाम में ये ऐसे ही आता है, तो आपको ज़्यादा लेंथी नहीं लिखना है, बस मेन मेन कंसेप्ट लिख देना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो I hope आप लोगों को ये समझ आ गया होगा। अब हमारी Unit-1st जो है कंप्लीट हो चुकी है, अब हम बहुत ज़्यादा इसकी यूनिट सेकंड भी स्टार्ट करेंगे। तो अब कोई भी आपको डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में नीचे लिख सकते हैं, और नोट्स के लिए आप क्या कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वरना आप क्या कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में या हमारा टेलीग्राम चैनल या whatsapp group आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से भी आपको नोट्स मिल जाएंगे। तो तब तक के लिए thank You, take care, bye bye.